वेलकम बेक स्टुडेंट्स तो कल की क्लास में हमने देखा कि हम दो मिस्सिबल लिक्विड्स मिस्सिबल लिक्विड्स का मीनिंग मैंने बताया था जो आपस में बिक्स हो जाती है है फिस्टिलेशं मेफर्ड से उसे हम सेप्रमीठ चाहत है यह इक पार्ट होता है जिसका नाम होता है अधा या था कंडेंसर से एक लिक्विड बहा निकलता रहता है दूसरे फ्लास्द में तो काम कैसे करता है यह करता है कि दो विस्सिबल लिक्विड्स का जो आपका boiling point होता है वो different होता है जैसे , आपका water का 100 डिगरी या एगर water में मिला हुआ है तो , पूरी तो जब तक पहला mortать पूरी तंक नहीं हो जा यह इसका टेंपरिचर उसके boiling पॉइंट से ज्यादा नहीं बढ़ता तो अगर इसमें एसी टोन है तो टेंपरेचर इसका 56 डिग्री सेंटी ग्रेड ही बना रहेगा काफी देवता जब तक सारा का सारा एसी टोन इसमें से ट्रांसफर नहीं हो जाता यह कंडेंसर क्यों लगाते हैं इसमें वाटर चलता रह तो यह तरीके से जैसे उसका टेंपरेचर 100 डिग्री से उपर होने लगता तो हमें पता चलता कि सारा वापुटर इसमें आ गया है फ्लास्क में और अब इसमें यहां किया बचा है यहां ग्लेसरॉल बचा हुआ है ठीक है इस तरीके से यह हमारा टेक्नीक यह पर भी मिला सकते हैं तीन लिकविट मिला लें जैसे की water water में हमने मिला लिया acetone और glycerine तीनों मिला लिया हमने तो तीनों liquid पर भी काम कर सकती है ये technique जैसे की इस flask में जो हमारे एक दो तीन तीनों liquid mix है तो कौन सा है एक acetone जो 56 degree पर evaporate होगा दूसरा तो अगर तीन लिक्विड मिले हुए है तो हम इसको फिर बॉइलिंग पे लगाते हैं तो थर्मोबीटर लगा हुआ है तो सेम अगर फ्लास्क तो सबसे पहले जैसी इसका टेंपरेचर 56 पहुचेगा तो इसका टेंपरेचर इसका टेंपरेचर 56 डीज सेल्सियस ही रहेगा तो जैसे इसका टेंपरेचर चेंज होने लगेगा तो हम देखेंगे कि अब टेंपरेचर बढ़ने लगा है याई अगरेट हो गया अब नेक्स्त हाइस्ट आइस्त का यानि वाटर का तो हम पहला मज़ा फ्लास्क अटाके यह और फिट हंडेट डिग्री टेमपरेचर बना रहेगा बहुत दियर तक तो जब तक सारा वाटर एवेपरेट नहीं जाता जैसे ही सारा वेपरेट वाटर एवेपरेट होगा फिट तो इस तरीके से हम डिस्टिलेशन का यूज करते हैं अपने टूम मिस्सेबल लिक्विट को सेपरेट करने तो यह टेक्निक बहुत इंपॉर्टेंट है इसके उपर आपका क्वेश्चन भी आसकता तो इसे अच्छे से पढ़ लेए उस दिन हम यह answer question answer का चुके थे what do you observe as you start heating the mixture हम यह देखते हैं कि temperature बढ़ना start हो जाता है और फिर एक temperature का के fix हो जाएगा at what temperature does the thermometer reading become constant for some time answer है 56 degree क्योंकि 56 degree पे क्या है acetone का boiling point है what is the boiling point of acetone 56 degree why do the two components separate because there is a temperature difference in the boiling points of two different liquids तो इस तरीके सामने distillation देख लिए this method is called distillation ठीक है method का नाग क्या है distillation it is used for separation of components of a mixture containing two miscible liquids that boil without decomposition and have sufficient difference in their boiling points अब देखो अभी तक तो चीज़े ठीक हमने समझ लिए है इस process को अब देखते हैं कि यह काम कैसे करता है process का नाग क्या है distillation it is used for separation of components of a mixture containing two miscible liquids तो कि किस पे काम करता है two miscible liquids पे that boil without decomposition यह बहुत important point है that boil without decomposition means कि वो boil होने पे कोई और चीज नहीं बना ले है जैसे कि अगर कुछ सारे liquid ऐसे हो सकते हैं कि जैसे water है तो water boil होने पे भी water रहता है H2O रहता ही है और glycerine भी glycerine ही रहती है लेकिन कुछ चीज़े ऐसी हो सकती है जो boil होने पे नया compound बना लेगा तो ऐसी चीज़े हमारी नहीं होने चाहिए तो कैसे boil हो? boil without decomposition उनका decomposition नहीं होना चाहिए वो boil होने पे कुछ और नहीं बनना चाहिए and have sufficient difference in their boiling point तो जैसे कि एक 56 डिग्री था हमारा 56 डिग्री और दूसरा क्या था 100 डिग्री तो इन में बहुत difference है अगर कोई कहे हमसे कि ऐसे दो missible liquids है एक का temperature जी 56 डिग्री Celsius है और दूसरे वाले का 56.1 है तो problem यहां पर क्या है कि इनके जो boiling point है वो इतने nearby हैं कि हम उतनी precisely flame को control नहीं कर पाएगे तो इसका तो evaporation होगा ही होगा इसका evaporation भी बहुत बहुत जादा होगा तो इस तरीके से इन्हें separate नहीं कर सकते तो दो liquid जिनका boiling point nearly equal हो even बलकि यह कहा जाता है जिनमें कम से कम difference कितना होना चाहिए कम से कम 5 degree Celsius का difference होना चाहिए वो ही liquid हम इससे अलग कर सकते हैं तो अगर एक का 65 है तो दूसरे का कम से कम कितना होना चाहिए कम से कम 70 तो वो ही liquid हम इससे separate कर सकते हैं जिनमें कम से कम 5 degree Celsius का boiling points में अंतर हो अगर नहीं है तो वो हम इससे separate नहीं कर सकते इस परिके से ठीक है ओके तो अभी इनमें sufficient difference होना चाहिए boiling point पर तो यह point note कर देंगे to separate a mixture of two or more miscible liquids for which the difference in boiling point is less than 25K तो अभी मैंने 5 degree Celsius की बात करी तेकर यहाँ पर केत्री की बात कर रहा है 25K तो 25 Kelvin का difference हो तो अब हम discuss कर चुके है कि Kelvin में और centigrade में क्या है relation अभी हम discuss करेंगे Fractional Distillation Process is used तो एक और complex process होती है जिसका नाम है Fractional Distillation नॉर्मल डिस्टिलेशन नहीं होता इसका नाम है Fractional Distillation Process यूस की जाती है For example, for the separation of different gases from air different fraction from petroleum products etc तो एक और टेक्निक होती है जिसका नाम है Fractional Distillation तो अब जो petroleum product है उनके distillation नॉर्मल तरीगे से नहीं होता उसके लिए हम क्या यूज करते हैं Fractional Distillation इवन जैसे अभी हमने डिसकस करा 5 degree centigrade का difference मैं minimum बता रहा हूं क्योंकि मैं अपने lab के experience से बता रहा हूं तो पेट्रोलियम के लिए अगर कोई पूछे की पेट्रोलियम के लिए कौन सा distillation यूज होता है तो पेट्रोलियम product के लिए हमारा Fractional Distillation यूज होता है Fractional Distillation ठीक है the apparatus is similar to that for simple distillation except that a fractioning column is fitted between the distillation flask and condenser तो setup Fractional Distillation का बहुत सेम होता है बस सिर्फ एक Fractional Column है Fractionalating Column लगा दिया रहता है एक्स्टर ठीक है तो यहां पे देखो Fractional Distillation का आपका setup दिखा रखा है तो Fractional Distillation का setup आपको दिखा रखा है इसमें बस एक चीज का difference है एक चीज का difference है कि यहां पे Fractionalating Column लगा दिया गया है ठीक है यहां देखो एक Extra Column है इस टाइप से उसमें अगर पिछले वाले diagram से देखो गए तो इसमें काफी difference है तो इसमें एक Fractionalating Column लगा आगया है ठीक है यह Fractionalating Column आपका यह दिस वन तो यह Extra लगा दिया है इस Fractional Distillation की वैसे जिनके Temperature के Difference कम है उन्हें भी आप Distill कर सकते हूँ ठीक है अभी इस Process को भी समझते है कि Fractional Distillation कैसे काम करता है अभी फिल से इस पिछले वाले figure से इसको compare करते है देखो इसमें कहीं Column है इसमें Column है नहीं है तो यह Fractional Distillation नहीं है यहां देखो इसे देखो यहां एक Fractional Distillation का Column है Fractionaling Column तो यह Fractional Distillation है